मेंबर्स, यहाँ पे क्या निफ्टी ने कंफर्म ब्रेकआउट दे दिया है? अब देखो ये सभी चीजें मैंने आपको पार्ट वन में समझाई है, एक बार जाके जरूर चेकआउट कर लेना, पार्ट वन इंपॉर्टेंट है आज के लिए, ठीक है। एंड, uh, अदानी में कुछ न्यूज़ थी और किसी बहुत सारे मेंबर्स ने बोला था कि सर अदानी ग्रुप में अपडेट कर दो कि लोअर सर्किट कहाँ पे ब्रेक हो सकती है, तो मैंने आपको यहाँ पे अपडेट किया है कि लोअर सर्किट और अदानी स्टॉक्स में ब्रेक कब हो सकती है, ठीक है, और कौन से लेवल पे हो सकती है, वो लेवल्स आपको बताने की कोशिश की है, जाके चेकआउट कर लेना, ठीक है। अब देखो हर बार की तरह पार्ट टू इंपॉर्टेंट है, कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स आए वो डिस्कस करेंगे, बहुत सारे स्टॉक में न्यूज़ है एंड आप लोगों की क्वेरीज, ठीक है। फटाफट पॉइंट पे आते हैं। एफआई की खरीदारी, देखो एफआई एंड डीआई आज बहुत खरीदारी की है, यस्टरडे भी सेम डेटा था अप्रोक्सीमेटली। मार्केट में एफआई खरीद रहे, इसी की वजह से यहाँ पे निफ्टी ब्रेकआउट करता हुआ दिखाई दिया है। लेकिन देखो हम लोग को निफ्टी का ब्रेकआउट से कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर रिटेल निवेशक की बात करने जाए तो निफ्टी के ब्रेकआउट से फर्क नहीं पड़ता, फर्क पड़ता है mid caps and small cap के ऊपर जाने से, ठीक है। एंड अभी बहुत सारे लोगों के स्मॉल कैप्स मरे पड़े हैं, लेकिन बताना चाहूंगा कि चांसेस है कि आपके स्मॉल कैप्स बहुत जल्दी रिकवर कर सकते हैं। तो स्टॉक्स में एवरेज करना स्टार्ट कर लो, अच्छे स्टॉक्स में जो बॉटम आउट हो चुके हैं। मैंने आपको बॉटम आउट का लॉजिक बताया है, एक बार जाके जरूर चेकआउट कर लेना, ठीक है। एंड देखो मैं कुछ स्विंग स्ट्रेटेजी, मोमेंटम स्ट्रेटेजी ला रहा हूँ। बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि सर आपने जो एप्लीकेशन लॉन्च की उसमें कोई स्ट्रेटेजी है नहीं रिटेल निवेशक के लिए, उसमें सिर्फ निफ्टी बैंक निफ्टी है, ठीक है। तो वो स्ट्रेटेजी बता सकते हैं क्या? तो वो स्ट्रेटेजी मैं बहुत चली रहा हूँ, ठीक है, कोर्स ऑन प्रोसेस है, तो ऐसा हो तो प्री रजिस्ट्रेशन हम लोग बहुत जल्दी स्टार्ट कर लेंगे, जो इंटरेस्टेड है वो आ सकते हैं। First point, first news, Tata Steel. अब देखो टाटा स्टील यहाँ पे 4000 करोड़ की फंड रेजिंग कर रहा है वाया बॉन्ड्स। बहुत सारे रिटेल निवेशक कंफ्यूज हो रहे कि सर टाटा स्टील अभी वीक रिजल्ट थे, होल्ड करना चाहिए कि नहीं? सात दिन का जो हाई होता है रिजल्ट का वो तो खत्म हो चुका है, अब क्या कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो टाटा स्टील मेरे हिसाब से अगर लिया है तो कोई इश्यूज है नहीं, लेकिन प्रॉफिट में है तो लॉन्ग टर्म है, होल्ड करना चाहते कर सकते हैं, लेकिन शॉर्ट टर्म में मेरे हिसाब से कोई मोमेंटम नहीं है स्टॉक में, ठीक है। अगर होल्ड करना चाहते हैं कर सकते हैं, स्टॉक में वीकनेस है, आप ये समझो 100 से 125 के बीच में ये घूमता रहेगा, ठीक है, कुछ महीनों के लिए, तो बेटर है अगर शॉर्ट टर्म का भी एग्जिट कर लेना। और हाँ, ये न्यूज से कोई फर्क नहीं पड़ेगा जो अभी 4000 करोड़ की न्यूज आई थी टाटा स्टील में। इंडिगो, देखो इंडिगो यहाँ पे स्टेक सेल करने वाला है वाया ब्लॉक डील। ये न्यूज नेगेटिव है, सुनो ध्यान से, न्यूज नेगेटिव है क्योंकि वो डिस्काउंट प्राइस पे ब्लॉक डील ला रहे हैं इंडिगो। और आप सभी को पता है अभी लेटेस्ट न्यूज आई थी कि एयर इंडिया ने कुछ प्लेन्स खरीदे हैं, बहुत बड़ी अभी तक की सबसे हाईएस्ट प्लेन्स जो बाय किए हैं शॉर्ट टर्म में, ठीक है, एयर इंडिया ने बाय किए हैं, ठीक है। तो आप ये समझो कि इंडिगो जैसे स्टॉक्स में नेगेटिव रिएक्शन आ सकता है। आज गिरा भी था, ठीक है, तो मेरे हिसाब से आपको जो जिनके पास ये स्टॉक है उनको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए इंडिगो के अंदर, क्योंकि ये स्टॉक वापस 1600 के आसपास आ सकता है, 1600 1500, तो ये स्टॉक आपको अभी के लिए नहीं लेना चाहिए बिल्कुल भी, ठीक है ना। मतलब कितने सालों से एक ही रेंज में पड़ा है, ना फॉल कर रहा है ना ऊपर जा रहा है, इवन वर्स्ट रिजल्ट आने के बाद भी, ठीक है। लेकिन एक टाइम ये समझो कि अगर मान लो आपने अदानी का सोचा कि अदानी का बलून फूटा है, तो इसका भी एक दिन बलून जरूर फूटेगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ओवर वैल्यूड है। वेदांता, अब देखो वेदांता अगर आप ध्यान से देखोगे तो वेदांता ने डेप्ट को रिड्यूस किया है, ठीक है। अब दो बिलियन डॉलर का डेप्ट रिड्यूस किया, अभी उन लोगों का प्लान ऑलरेडी था कि हम लोग डेप्ट रिड्यूस करने वाले फ्यूचर में, और आगे चल के और हो सकती है, ठीक है। तो आप ये समझो कि ये जो डेप्ट रिड्यूस किया वो पेरेंट कंपनी ने किया है, अभी जो मार्केट इंडियन मार्केट में लिस्टेड है उसने नहीं किया है, ठीक है। लेकिन स्टिल पॉजिटिव इंपैक्ट आ सकता है प्रमोटर को, पब्लिक को खुश करने के लिए, या तो बोल सकते हैं बिग प्लेयर को खुश करने के लिए ये चीजें की है, ठीक है। तो स्टॉक में पॉजिटिव इंपैक्ट आ सकता है, शॉर्ट टर्म में नहीं आएगा, लॉन्ग टर्म में आएगा, ओके। तो अगर स्टॉक है तो होल्ड कर सकते हैं। हम लोगों ने पहले भी आपको बताया था 313 के आसपास ही बताया था अप्रोक्सीमेटली। अगर होल्ड करना चाहते हैं स्टॉक में स्टिल पॉजिटिव स्ट्रेंथ है, लेकिन स्टॉक अभी एक रेंज में फंसा हुआ है, वो है 280 से लेके 340 की अप्रोक्सीमेटली रेंज में। अगर ये रेंज ब्रेक होती है तो अच्छी खासी मोमेंटम आ सकती है एनी डायरेक्शन में, ठीक है। चांस ऑफ पॉजिटिव साइड पे, लेकिन डिपेंड करता है मार्केट में कोई नेगेटिव न्यूज ना आ जाए स्टील सेक्टर के लिए। भारत फोर्ज, अब देखो कोई व्यूअर्स ने मुझे पूछा था कि सर भारत फोर्ज में क्या करना चाहिए, एवरेज कर सकते क्या, ऐसा क्वेश्चन था। भारत फोर्ज फॉल किया है आफ्टर क्यू थ्री रिजल्ट। अब देखो एक चीज मैं बताता हूं आपको, थोड़ा सा नॉलेज इंप्रूव करवाऊंगा, क्योंकि देखो आप हमारे वीडियो क्यों देखते हैं, समझो बात को। आप कुछ सीखना चाहते हैं, भले हम लोग न्यूज डिस्कस करें या हम लोग कुछ भी डिस्कस करें मार्केट में, ठीक है ना, लॉजिक मेरा लॉजिक डिस्कस करें, लेकिन आप सीखने के लिए हो। हमारे वीडियो क्यों देखते हैं, सीखने के लिए डेफिनेटली ना। मैं आपको एक लॉजिक बताऊंगा, मार्केट में अगर कोई स्टॉक ऊपर जा रहा है ना, ठीक है, मान लो कोई स्टॉक ने अच्छे खासे रनअप कर लिया है, फिर आप ये ध्यान में रखो कि एक बार स्टॉक 200 डीमा के नजदीक पहुंचने की कोशिश करते हैं तो हाई चांसेस है कि वो स्टॉक फॉल और कर सकता है, ठीक है। सेकेंड पॉइंट, हम लोगों ने जो लॉजिक बताया था बॉटम आउट का ब्रेकआउट स्टॉक को खरीदने के लिए, वैसा ही लॉजिक चलता है रिवर्सली अगर कोई स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए आपको एग्जिट करना है, समझ रहे हो। अब देखो बेस्ट एग्जांपल मैं आपको यहां पे बताता हूं। ये स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया था अप्रोक्सीमेटली ये लेवल पे 486, 486 का स्टॉक 800 तक गया था, लेकिन उसके बाद जो ब्रेकडाउन दिया है, ठीक है, वो ब्रेकडाउन छोटा सा ब्रेकडाउन था मंथली चार्ट के अंदर। भारत फोर्ज ने 700 से ये स्टॉक 600 पे गया था, फिर वापस ब्रेकआउट दिया, लेकिन वापस ये ब्रेकडाउन देने की कोशिश कर रहा है। अगर ये स्टॉक ने ब्रेकडाउन दे दिया स्टॉक ने अराउंड जो है 800 के नीचे, तो फिर ये स्टॉक बहुत खराब गिरेगा ये स्टॉक, ठीक है। और ऐसा नहीं कि नहीं गिरा है, बहुत बार गिरा है। 700 का स्टॉक 200 तक पहुंचा है। तो मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगा कि टॉप लेवल पे आपको री एंट्री करनी चाहिए स्टॉक के अंदर, समझ पा रहे हो? तो ये स्टॉक आपको अभी के लिए नहीं ट्राई करना चाहिए। अगर है तो प्रॉफिट बुक करना चाहते कर सकते हैं। मेरे हिसाब से ये स्टॉक अभी के लिए आपके लिए नहीं बना है, ठीक है। स्टॉक काफी वॉलेटाइल है, मेरे हिसाब से हाई चांसेस है आने वाले तीन महीने के बाद, जो भी तीन महीने का हाई होगा उसके बाद ये स्टॉक आने वाले एक साल में नहीं क्रॉस करेगा। अमृतांजन, अब देखो अमृतांजन स्टॉक क्रैश होता हुआ दिखाई दिया, एलिगेशंस लगाई है विसल ब्लोअर ने। विसल ब्लोअर किसको बोलते हैं भाई? आप समझो कि किसी अननोन सोर्स ने, ठीक है, अननोन सोर्स जो जान पहचान का ना हो, किसी ने फोन कर दिया सेबी के अंदर, ठीक है, या किसी ने यहाँ पे न्यूज लीक कर दी कोई भी सोर्सेज की तरफ से, या न्यूज़पेपर में छपाया, या ब्लॉग पोस्ट कर दिया, या कुछ भी हो सोशल मीडिया में पोस्ट कर दिया, ठीक है, तो उसको बोलते हैं विसल ब्लोअर। अगर किसी ने विसल ब्लोअर बन के, ठीक है, यहाँ पे कंपनी पे बड़े बड़े एलिगेशंस लगाए हैं और स्टॉक क्रैश करता है, तो आप ये समझो कि स्टॉक में मिड टर्म के लिए वीकनेस और आएगी। अगर स्टॉक कंटिन्यूसली लोअर सर्किट मारता है तो सेबी भी कुछ नहीं करेगी रिटेल इन्वेस्टर को बचाने के लिए, ठीक है। स्टॉक गया, क्रैश, खत्म, फिनिश, कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। हम लोगों ने ये चीजें आपको इस वीडियो में बताई है कि सेबी क्या कर रहा है, क्यों, किसको सपोर्ट कर रहा है, समझ रहे हो। तो एक बार अमृतांजन का स्टॉक देख लेते हैं। देखो स्टॉक तो पहले से क्रैश कर रहा था, हजार का स्टॉक सात सौ पे आ चुका था, अब ये और क्रैश कर रहा है। तो आप ये समझो ये जो, जो भी एलिगेशंस लगाई है, स्टॉक जो फॉल किया है, शॉर्ट टर्म के लिए ऊपर जाने के चांसेस नहीं है। अगर एलिगेशन कैंसिल हो जाती है, खत्म हो जाती है, तो मैं भी रिकवर कर सकता है, लेकिन शॉर्ट टर्म में जनरली नहीं होते। ये तो अच्छी बात है कि सिर्फ सात परसेंट क्रैश हुआ है। ई के आई एनर्जी की बात देखो, ठीक है ना, अगर ई के आई देखो, सी यहाँ पे स्टॉक कंटिन्यूसली लोअर सर्किट, पहले बीस बीस परसेंट की सर्किट, ठीक है, वो हम लोग यहाँ पे वीडियो के एंड में डिस्कस करेंगे ई के एनर्जी, क्योंकि सीक्वेंस है, ठीक है ना, रिटेल इन्वेस्टर की क्वेरी है, क्लियर। लेकिन अमृतांजन मेरे हिसाब से अगर है तो मेरे हिसाब से आपको अग-, अगर पॉसिबल है तो एग्जिट करना चाहिए, ठीक है, या स्टॉप लॉस लगा सकते हैं छह सौ का, छह सौ ब्रेक तो एग्जिट कर लेना, क्लियर। बाकी स्टॉक में वीकनेस है, नीचे अगर सपोर्ट मिलता है तो वहां पे लेने की कोशिश करना, क्लियर। तो होप मेंबर्स आज का, अ, मोस्ट ऑफ द मैंने यहाँ पे न्यूज थी वो कवर कर दी है। अब बाकी आपकी क्वेरीज आ जाती है, क्लियर। अब देखो कोई व्यूअर्स ने पूछा था कि सर ई के आई एनर्जी में क्या हो रहा है। अब सी ई के एनर्जी में एलिगेशंस लगाए थे, इनकी जो अकाउंटिंग थी, ठीक है, आप ये समझो ई के एनर्जी जो सर्विस प्रोवाइड करती है वो लॉन्ग टर्म सर्विस है, लेकिन पेमेंट एडवांस ले लेती है, ठीक है, आ, एक दो साल या तीन साल या चार साल की कुछ सर्विस प्रोवाइड करती है, समथिंग लाइक दैट. तो अकाउंट में अकाउंटिंग जो है, इनकी जो फर्म है, उनको ने, इन्होंने ये बोला है कि अगर आप यहाँ पे एक बार अमाउंट ले लेते हो, आप सर्विस लॉन्ग टर्म प्रोवाइड करते हो, तो अमाउंट भी स्प्लिट करके आपको रेवेन्यू में दर्शाना चाहिए, ना ही आपको जो अमाउंट आया वो एक ही क्वार्टर में मेंशन कर देना चाहिए।
ठीक है, तो ऐसे कोई एलिगेशंस लगाए थे, इसकी वजह से यहाँ पे रेवेन्यू ज्यादा दिखाई दे रहा था, प्रॉफिट ज्यादा दिखाई दे रहा था एंड मार्जिन ज्यादा दिखाई दे रहा था, ठीक है। और इस बार थोड़ा रेवेन्यू कम आया और ये एलिगेशंस आए, इसकी वजह से स्टॉक क्रैश हुआ। अब रिटेल निवेशक सुनो ध्यान से, अगर कोई बड़े एलिगेशंस आते हैं, स्टॉक लोअर सर्किट में जाता है, वो भी 10% या 20%, ध्यान से सुनना, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपका लॉस बचा सकती है, ठीक है, आपका लॉस बचा सकती है, समझो। तो कोई भी एलिगेशंस आए, आपको नहीं समझ में आ रहा कि ये एलिगेशंस बड़े हैं या छोटे हैं, ठीक है, नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन ये तो दिखाई दे रहा है ना कि स्टॉक ने लोअर सर्किट मारी, ठीक है, दिखाई दे रहा है। आज स्टॉक ने ईके एनर्जी ने लोअर सर्किट मारी, क्लोज हुआ 20% की लोअर सर्किट। सेकंड डे को भी ये स्टॉक लोअर सर्किट मारी थी, लेकिन थोड़ा ऊपर ओपन होके बाद में लोअर सर्किट मारी, ठीक है। आप ये समझो, एक बार 20% की लोअर सर्किट लगी, यानी कि बड़े प्लेयर्स सेल करना चाहते हैं, और स्टॉक ऊपर तभी जाता है जब बड़े प्लेयर्स खरीदते हैं, और स्टॉक तभी नीचे कंटिन्यूसली जाता है जब बड़े प्लेयर्स स्टॉक को बेचते हैं। आपको फर्स्ट लोअर सर्किट के बाद ही आपको बेच देना चाहिए था, या तो ऑर्डर प्लेस कर देना चाहिए था, क्योंकि पता है क्या होता है, दो बार 20% की लोअर सर्किट लगती है, दो बार 10% की लोअर सर्किट लगती है, उसके बाद कंटिन्यूसली पांच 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 परसेंट की सर्किट लगती है लोअर, जैसे कि अदानी ग्रुप में लगी, ठीक है, बात समझ में आ रही है? ओके, तो हुआ क्या है कि दो बार 20% की लगे, अब दो बार 10% की, फिर कंटिन्यूसली 5% की, अब, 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 अब निकल नहीं सकते, 5% में निकल नहीं सकते, 20% में एटलीस्ट आपको एक दो बार मौका मिलता है निकलने का, ठीक है। तो अभी अगर मुझसे पूछे तो स्टॉक में देखो लॉन्ग टर्म में कोई बुराई है नहीं, as per my view long term में बुराई नहीं है, ठीक है, लेकिन स्टॉक एक प्रॉपर फेयर वैल्यू के आसपास आएगा, जिस तरह से यहाँ पे इनके अकाउंटिंग फर्म ने मेंशन किया है, समझ रही हो। तो आप ये समझो कि शायद ये स्टॉक यहाँ पे 500 के आसपास जा सकता है, क्लियर। तो होप ये आपको चीजें समझ में आ चुकी है ईके एनर्जी में क्या हो रहा है। तो अगर फ्यूचर में निकलना है तो ये चीजें ध्यान में रखना, ओके। और ऐसे अगर यहाँ पे अकाउंट एलिगेशंस लगाएंगे अकाउंटिंग फर्म, तो यहाँ पे सेबी कुछ नहीं करेगी, कोई भी बाहर भाई बाहर से निकल के एलिगेशंस लगाता है, सेबी नहीं करती है, तो इसमें क्या करेगी, ठीक है ना, समझ रहे हो। तो ये चीजें फोकस करनी है। AARNAV FASHION, एक सर ने पूछा था सर AARNAV FASHION में क्या करना चाहिए। देखो आई एक्स में आप एवरेज कर सकते हैं सौरभ ब्रदर, ठीक है। पतंजलि में एवरेज कर सकते हैं लेकिन छोटा अमाउंट, आई एक्स थोड़ा ज्यादा सेफ है पतंजलि से अभी के लिए, जिस तरह से फॉल हो रहा है। दीपक नाइट्राइट मेरे हिसाब से भाई ये और फॉल करेगा, ठीक है। फिर AARNAV FASHION एक बार देख लेते हैं। देखो AARNAV FASHION मेरे हिसाब से आपको स्टॉक में बने रहना बिल्कुल भी नहीं चाहिए, ये स्टॉक टोटली मैनिपुलेटेड है। अगर मान लो आप फंसे हैं, क्या कर सकते हैं, सी अगर आपको लॉस नहीं करना है तो आप ये समझो एफडी जैसे आपने की है, कोई, कोई आपने एफडी जो रेगुलर अमाउंट में की है, ऐसे करके भूल जाओ स्टॉक को, ठीक है। एक टाइम ऐसा आएगा कि स्टॉक फाड़ के निकलेगा। अब वो करंट ईयर में है, नेक्स्ट ईयर में है या आने वाले पाँच साल में है, ठीक है। यहाँ से 38 का वन, थर्टी एट का 100 भी जा सकता है, लेकिन वो बहुत रेयर कंडीशन होगी, ठीक है। तो अभी के लिए मेरे पास कोई इसका ओपिनियन नहीं है, स्टॉक टोटली साइडवेज से ऊपर जाने का कोई चांसेस नहीं है। शायद जिस तरह से ऐसे अपर सर्किट कंटिन्यूसली लगी, जैसे कि बड़े प्लेयर्स कंटिन्यूसली आए, स्टॉक को मैनिपुलेट किया और मैनिपुलेट करके फॉल करवाया, ऐसे ही ये स्टॉक फ्यूचर में हो सकता है, लेकिन वो करंट ईयर में, में भी पॉसिबल नहीं है, आने वाले कुछ साल में हो सकता है, ठीक है। ये चीजें ध्यान में रखना। और ऐसे स्टॉक में नहीं जाना है जहां पे लोअर सर्किट अपर सर्किट रोज लगती है, ठीक है। फिर CG power, CG power एक बार देख लेते हैं, क्योंकि ये बहुत सारे व्यूअर्स पूछ रहे थे कंटिन्यूसली, सर ये भी स्टॉक एमएससीआई इंडेक्स में ऐड हुआ है, इसका क्या कर सकते हैं। देखो स्टॉक ऑलरेडी रन अप कर चुका है। हम लोगों ने ये स्टॉक दिया था जब ये स्टॉक 64 पे था, ठीक है। 64 का स्टॉक हम लोगों ने 200 पे प्रॉफिट बुक किया था, लेकिन ये स्टॉक 320 तक जाता हुआ दिखाई दिया। ओके, अब मैं इसको टोटली रिस्की बोलूंगा फ्रेश एंट्री करने के लिए। हाँ, ट्रेडिंग कर सकते हैं, अगर किसी को छोटी मोटी ट्रेडिंग करनी है कर सकते हैं, लेकिन फ्रेश एंट्री करना इतने हाई लेवल पे और ये स्टॉक इतना ग्रो वाला नहीं है, ठीक है। मैं एक वीडियो बनाऊंगा रिटेल निवेशक के लिए कि इस स्टॉक को कब ऐड करना चाहिए, ठीक है। जो एक्सपीरियंस मेरा है उसके हिसाब से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा, क्लियर। लेकिन मेरे हिसाब से अभी ऐड नहीं करना चाहिए। प्रॉफिट में है तो लॉन्ग टर्म है, प्रॉफिट में है फिफ्टी सिक्सटी परसेंट बुक कर लो, ठीक है। एटलीस्ट आपने फिफ्टी परसेंट बुक तो किया है, अगर फॉल किया तो आप ये डर में नहीं रहोगे कि आपने प्रॉफिट बुक नहीं किया, ठीक है। और ऊपर गया, जस्ट एग्जांपल, ऊपर गया तो भी आपके पास फिफ्टी परसेंट तो है, ठीक है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखना, ये स्ट्रेटेजी बेस्ट है। फिर हो जाता है कैंपस, कैंपस एक्टिववेयर। और देखो मेरे भाई, कैंपस का स्टॉक काफी क्रैश हो चुका है, ठीक है। एंड कैंपस मेरे हिसाब से ये और गिर सकता है। ये टोटली मैनिपुलेटिव था, मैंने आपको पहले ही बोला था, बहुत ओवर वैल्यूड स्टॉक है। अब लोग क्या करते हैं, पंप एंड डंप करते हैं, 300 का स्टॉक 600 ले आए और 600 का स्टॉक वापस 300 ले आए। कितने साल भी नहीं हुआ, वन ईयर भी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ। कितना मैनिपुलेटिव है स्टॉक, समझो, ठीक है। तो बात समझा करो, बहुत मार्केट में मैनिपुलेशन बहुत चल रहा है, सेबी कुछ नहीं कर रही है और करेगी भी नहीं, ठीक है। मार्केट के अंदर इतना इरेगुलेटरीज है, 1992 में नहीं किया था तो अभी क्या करेगी, समझ रहे हो। तो मेरे हिसाब से आपको ये देखना चाहिए कि स्टॉक अगर लिया है, ठीक है, तो कंपनी बुरी है नहीं, आज नहीं तो 2-3 साल में ऊपर जाएगा ही, लेकिन अभी के लिए एवरेज नहीं करना चाहिए। स्टॉक में वीकनेस है, शायद ये 300 को वापस एक बार टेस्ट करने आ सकता है।
समझ रहे हो? तो members most of the query sort out कर दिए। होप आज का वीडियो आपको समझ में होगा, पसंद आया होगा। अब देखो, अगर व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना है, हमारी लिंक से आप Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं, पाँच महीने की फ्री मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे nine hundred rupees per month की मेंबरशिप ले सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।